नमस्कार दोस्तों, हरे कृष्णा, राधे राधे। कैसे हैं आप सब लोग? मैं बहुत अच्छी हूँ, आशा करती हूँ आप लोग भी बहुत अच्छे हैं। आज हम बात करेंगे राधा अष्टमी के बाद राधा रानी की छठी कब मनाएंगे, कैसे मनाएंगे। तो 23 तारीख को हमने मनाया था राधा अष्टमी, बहुत ही धूमधाम से और बहुत अच्छी तरह से। और जैसे कृष्ण जन्माष्टमी के ठीक छः दिन बाद हमने कृष्ण भगवान का छठी मनाए थे, ठीक उसी तरह से राधा अष्टमी के ठीक छः दिन बाद हम छठी मनाएंगे राधा रानी की छठी, यानी कि छः नंबर जो दिन आता है, तिथि के हिसाब से भी बहुत जगह पे किया जाता है और वार के हिसाब से भी बहुत जगह पे किया जाता है। कोई कोई बार किसी किसी घर में शुभ नहीं माना जाता है, तो अगर छः नंबर दिन उस दिन आ रहा है तो वो उसके एक दिन पहले या एक दिन बाद में भी मनाते हैं। तो देखिए, सब घर का अपना अपना एक परंपरा होता है, आपके यहाँ पे जो भी परंपरा है आप उस हिसाब से कर सकते हैं। वैसे इस बार राधा रानी की छठी जिस दिन आया है बहुत ही बहुत ही ज़्यादा शुभ दिन है। कैसे, तो चलिए मैं बताती हूँ। देखिए, ये सबसे पहली है कि गुरुवार के दिन है, हमारे कान्हा जी की सबसे प्रिय दिन, और कान्हा जी का प्रिय मतलब राधा रानी का प्रिय दिन। दूसरी बात है, अनंत चतुर्दशी है। इस दिन राधा रानी की सेवा करने से अनंत गुना फल मिलता है। वैसे ही करुणामयी राधा रानी की सेवा करने से हमें मतलब कोटि कोटि जन्म का पाप जो है धुल जाता है, आप सभी को पता है। तो इस दिन राधा अष्टमी, राधा रानी की जो छठी पड़ी है वो अनंत चतुर्दशी के दिन पड़ा है, गुरुवार के दिन है और साथ में व्रत की पूर्णिमा भी है। तो एक साथ कई सारा संयोग बन रहा है। इस दिन आप राधा रानी को बहुत अच्छी तरह से स्नान कराएं, अभिषेक करें और शुद्ध जल से कर सकते हैं, दूध से कर सकते हैं और पंचामृत से कर सकते हैं। लेकिन इस दिन जो सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ है वो है छठी की पूजन। छठी की पूजन होता है लगभग दोपहर की 12 बजे के बाद, कहीं कहीं शाम को होता है, कहीं कहीं दोपहर के 12 बजे के बाद। तो एकदम सुबह सुबह तो नहीं होती है, ठीक है, क्योंकि छोटे बच्चे के छठी मनाया जाता है तो एकदम सुबह पूजा नहीं हो पाती है। तो क्या करना है, हमें एक पात्र लेनी है जिसमें कच्चा गाय का दूध से आपको भर देना है। अब राधा रानी के विग्रह को हल्के से हम पकड़ेंगे और इसी के दूध के अंदर हम 3 बार डुबकी लगाएंगे, ठीक है, ठीक इसी तरह से जैसे हमने कृष्ण जन्माष्टमी में छठी मनाया था। राधा रानी को इस तरह से 3 बार डुबकी लगाने के बाद बहुत अच्छी तरह से अभिषेक कर लीजिए, शुद्ध जल से स्नान कराए, बहुत बढ़िया तरीके से उनका श्रृंगार करें। अच्छा, अब ये दूध का क्या करना है, तो ये जो दूध होगा ये दूध को गर्म करके बच्चों को पिलाइए, बहुत अच्छा रहता है। मैंने कृष्ण जन्माष्टमी के टाइम पे भी आप लोगों को इस बात की आ, बताया था, ये बात कि बच्चों को देना चाहिए ये दूध, बहुत अच्छा रहता है। खीर बना सकते हैं, लेकिन देखिए जो भी बनाएंगे जो भी करेंगे, इस दूध का बना हुआ कोई भी चीज़ भगवान को दोबारा नहीं लगता है। क्यों? क्योंकि ये भगवान को ऑलरेडी चढ़ चुका है। तो इस दूध से जो भी बनेगा आप लोग डायरेक्ट ग्रहण कर लीजिए, भगवान को नहीं लगेगी।
छठी के दिन कड़ी और चावल का भोग लगता है बहुत जगह पर, और बहुत जगह पर छप्पन भोग बनाया जाता है। कई जगह पर अरबी की सब्जी बनाया जाता है, कई जगह पर मिठाई, पूरी, हलवा, पक्का खाना बनाया जाता है। तो देखिए आपके घर में जो नियम है उस हिसाब से आप बना सकते हैं, और अगर कोई भी नियम नहीं है तो कोई बात नहीं। त्योहारों के टाइम पे जैसे हम खाना बनाते हैं, खीर पूरी सब हर चीज़ रहती है। कैसे किसी के घर में जब हम खाना खाने जाते हैं तो क्या होता है, हर चीज़ रहती है, मिठाई भी रहती है, हलवा भी रहते हैं, खीर भी रहते हैं, पूरी भी रहते हैं, कुछ और भी घर में पकवान जो भी बनता है वो सारी चीज़ें रहती है। तो आप इस तरह से घर पर खाना बनाइए। राधा रानी खुद अपने हाथों से खाना बनाकर कान्हा जी को खिलाते थे और कहते हैं कि राधा रानी जिस घर में विराजमान है उस घर में तो खाने पीने का एटलीस्ट कमी कभी नहीं हो सकता। ठीक है, माता लक्ष्मी स्वरूपिणी राधा रानी के आशीर्वाद जिस घर में है ना, उस घर में तो खुशियाँ आना ही आना है, पक्का एकदम। तो इसी तरह से आप भोग लगाइए, धूप दीप दिखाइए। और पंचोपचार पूजा के बारे में मैं हर वीडियो में आप लोगों से बात करती हूँ, तो पंचोपचार पूजा कीजिए। पंचोपचार पूजा पांच प्रकार के उपचार द्वारा भगवान की पूजा की जाती है। धूप, दीप, नैवेद्य, सुगंधी, पुष्प आदि चढ़ाया जाता है। ठीक है, तो ये पांच प्रकार का चीज़ें दीजिए। जैसे सबसे पहले ओम गंधम समर्पयामि करके चंदन चढ़ाए, फिर ओम पुष्पम समर्पयामि करके पुष्प चढ़ाए, फिर धूपम समर्पयामि करके धूप दिखाए, फिर दीपम समर्पयामि बोलते हुए दीप दिखाए, उसके बाद ओम नैवेद्यम निवेदयामि यानी कि नैवेद्य घर में जो भी भोग प्रसाद आदि बनाया है वो निवेदन करें। इसी तरह से राधा रानी की छठी मनाया जाता है। तो ये एक फेस्टिवल की तरह मनाइए, घर में छोटे बच्चों को भी इन्वॉल्व करें। चाहे तो आप अगर झूला है आपके पास तो राधा रानी जी को झूला झुलाने भी बिल्कुल भी ना भूलें। कान्हा जी अगर आपके राधा रानी जी के साथ विराजमान है तो एक बात का ध्यान रखना, राधा रानी जी की पूजा कान्हा जी की, कान्हा जी को छोड़कर अधूरा माना जाता है। इसीलिए राधा रानी जी की जब भी आप पूजा करेंगे साथ में कान्हा जी होना आवश्यक होता है। ज़रूर उनके एक फ़ोटो, तस्वीर किसी भी स्वरूप में कान्हा जी उनके सामने होनी चाहिए, तभी राधा रानी पूजा ग्रहण करेंगे। नहीं तो एक अकेले राधा रानी का पूजा ग्रहण करने से हमें अधूरे फल मिलता है। राधा रानी खुद बिना कान्हा जी के नहीं रहती है। ठीक है, तो आज की वीडियो आप लोगों को कैसे लगा ज़रूर बताना। अगर कुछ भी अच्छा लगा तो please like, share and comment, channel को सब्सक्राइब करके रखना। राधे राधे, हरे कृष्ण।